इसारी कहानिया पार्क से स्टार्ट होती है कि आपको जीवन मेना तीन लड़कियों को नहीं भूलना एक का नाम है रेश्मा, एक का नाम है सल्मा, और तीसरी है मंदीब वाइशुट बोईज है वाल्दफवन, एंड फॉर गर्ल्स आपको तीन बोईज को नहीं भूलना, वो है अंकुर, एक है सैयद और एक है डेविट, जो चाचा है वही बतीजा है, जो बतीजा है वही चाचा है, वो बनाना नहीं, जो आप सोच रहे हो, मेरे इंकम के पीछे जो जीरो लगते हैं वो भी गोल है बच्चो नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का आपके प्यारे से चैनल, साइन्स अंफन नाइन टेन्स पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से बढ़ाते हैं, तो भारी धिवांड पर, आज लेकर आए हैं, वन शॉर्ट सर्कल का, पता चली चुका है आप लोग को, भाया जो सर्कल चाप्टर है वो बहुत इंट्रस्टिंग चाप्टर है, आज तक सर्कल हमने इस नदर से कभी देखा ही नहीं, कि सर्कल के अंदर इतनी सारी प्रॉपर्टीज है, आज तक यही लगता रहा कि यार एक रेडियस होगा, एक डायमीटर होगा, ज्या ज्यादा एक कॉर्ड बच्पन में पड़ी थी, बस और ही क्या होगा, लेकिन अगर आप इस चानल को ढंक से फॉलो कर रहे हो, तो टेंट्ट क्लास के अंदर भी मैंने सर्कल से रेलेटिद दो चाप्टर डाले है, एक सर्कल है, खुद, इसी का आगे पार्ट टू आ है बेटा, यहाँ पर ही आप बीजबोद होगे, यही पर ही, और मेरे साफ से सर्कल इस इंटरस्टिंग चाप्टर आफ क्लास 9 माथमाटिक्स, जिमेट्री बोरिंग होती है, लेकिन यह वाली जिमेट्री ना थोड़ी सी इंटरस्टिंग है, थोड़ी नी, काफी इंटरस् स्टरी करनी पढ़ रही है, माक्स पाने के लिए, तो शुरू करेंगे आपका यह चाप्टर, और इस चाप्टर को पढ़ते वक्त, आप लोग अपनी पैन और नोटबुक दोनों को पास रखेंगे, उसके अंदर आपने नोट्स डेवलप करने हैं, यह जो जो यह आपको प्रूफ कराता चलूँगा, प्रूफ तो आप बात में आपको यह पीपीट टेलीक्राम चनल पर मिली जाएगी, आपको ऊपर क्या करना है, आपको सारी की सारी थियोरम से लिखते चलना है, क्योंकि थियोरम का गेम ही थियोरम का है, आओ, आगे बढ़ने से पहले आपका थोड़ा सा बेस बना देते हैं, चलो, आज हम बनाएंगे थोड़ा सा बेस रिलेटेट तो सरकल, कुछ पुरानी बाते, बहुत सारी नई बाते, तो we all know that, कि जो हमारा सरकल होता है, एक प्लेन फिगर होती है, जिसका यह होता है बच्चों सेंटर, चलोंकि यह होता है हमार रेडियस, और यह होता है हमारा डायामीटर, ठीक है जी? यह बात हमको अल्रेडी मालूम है, and we also know that जो डायामीटर होता है, वो ट्वाइस ओफ वो ट्वाइस ओफ रेडियस होता है, ठीक है जी? यानि अगर डायामीटर से रेडियस पर जाना पड़े, तो आधा कर दो, और रेडियस से डायमेटर पर जाना पड़े तो दो गुना कर दो मैं आज आपको इस चैप्टर काना बेसिक से लेकर एंड तक सब कुछ पढ़ाने बाला हूं बिलकुल बढ़ी ऐसे पढ़ा दूँगा चिंता छोड़ तो यह चैप्टर कभी तंग नहीं करेगा आपको प दूसरी चीज़े आती है जैसे कुछ आ गया कॉर्ड थकति न मिटंगा चलो कॉर्ड और यह आ गया कॉड छोड़ए पी क्लाइन सेगमेंट होती है कि लाइन सेगमेंट होती है जिसके दोनों अपार स्वूंग वह सरकल के ओपर इसको आप कहते हों कॉड and most importantly कि जो डाया मेतर होती है हमारी वो कर दो या मेतर है रोड नदनर नए के जो अ मरे यला मीट है बच्चो वो एक लॉंग गईस्ट पॉर्ड एक कोट है मुझे पॉइंट के अखर बात करें के सरकल एक प्लेन को एक सबसकी को एक प्लेन को थीन पार्ट में डिवाइट करता है पहला दूसरा ओन्दा सर्कल और तीसरा समझी गई हो प्रेंस कहते हैं पता ही आपको आप कुछ नई चीजों के बारें पढ़ाई करते हैं जैसे यह हो गया बच्चों सेंटर यह तो थी आपकी कॉड जिसके दोनों एंड पॉइंट सर्कल के ऊपर लाई करेंगे अगर एक लाइन वो लाइन स्पेग्मेंट थी यह लाइन है जो एक सर्कल को दो पार्ट्स में डिवाइड करके जाएगी उसको बोलते हो आप सी केंट क्या बोलते हो इस लाइन को बोलेंगे सी केंट गॉट इट समय आ गया चले आगे फिर अगर मैं आपको पढ़ाऊं एक शब्द होता है उसको बोलते हैं टैंजेंट आप लोगों ने बड़े बच्चों को सुना होगा टैन थीटा साइन थीटा कॉस थीटा तो यह होता है सबसभाएंगे आगए और यह होता है टैन थीटा टैन की फोलिटेंट होती है तो कहींEL न कहीं बेज़ बनाते चलेंगे आपका कि तकि 10 में आप जाओ तो थोड़ा सूपीरियर हो Tangent क्या होता है? Tangent एक ऐसी line होती है, जो एक circle को बस एक point से छू कर जाएगी A line which छू कर जाएगी एक point पर At a point और उस point को हम point of contact कहेंगे ठीक है न? इस line का नाम होता है हमारी tangent क्या होता है बच्चों? tangent और इस point का नाम होता है point of contact क्या होता है point of contact छेक है जी कुछ extra बाते भी आपको मैंने बता दी यह होती है secret got it चले इसके बाद अगर मैं बात करूँ सबसे important तीन चीज़ों कि अभी मैंने आपको बातों बातों में बताया कि यह जो होता है यह जो on the circle है यह है circumference आपको पता है circumference of a circle लेकिन अगर मैं बात करूँ if this is a circle if this is a circle we all know that चलो green ले ले दे कि अगर हम आदे की बात करेंगे तो वो semi circle होता है लेकिन आदे से कुछ कम की बात भी करेंगे या कुछ जादे की बात करेंगे तो इसको बोलते हूँ आप arc क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं arc of a circle अब arc ना दो होते हैं एक चोटा आर्क है भाई यह भी तो आर्क है apart of circumference of circle is known as arc अब यह चोटा है तो इसको आप बोलोगे minor क्या बोलोगे minor यह बड़ा है इसको आप बोलोगे major क्या बोलोगे major arc minor arc और major arc बात सब्सक्राइब आ गई ठीक है जी इसी प्रकार से जो एक chord होती है chord जो होती है वो circle को दो हिस्सों में divide कर देती है जो पहला हिस्सा होता है जो छोटे वाला होता है उसको हम minor segment कहते हैं छोटू छोटू सी segment minor segment यह बड़ू सी है तो major segment the area bounded between the area bounded between arc and chord लिखते चलो जितना बेज बनाओ के उतना बढ़िया area bounded between arc and chord is known as is known as arc and chord arc and chord is known as segment छोटी तो minor बड़ी तो major बास अन्या आगई यह आगया 8 point अब 8 point हमारा क्या कह रहा है 8 point कह रहा है हमारा sector the area bounded by radius and arc इसको बोलेंगे हम sector area bounded by radius and arc उसको आप बोलोगे बिटा sector यह छोटा है तो minor sector और यह बड़ा है तो इसको बोलेंगे major sector क्या बोलेंगे major sector बास समझ में आ गई minor और major बास समझ में आ गई है clear है सारी बाते device कर लो chord समझ में आ गया sequence समझ में आ गया टेंजेंट समझ में आ गया arc समझ में आ गई segment समझ में आ गई और sector समझ में आ गया diameter पहले से आता था circumference पहले से आती थी इत्ती बास में आ गई अब आपको क्या करना है फटा फट से comment section पर आना है और मेरे कुछ सवालों का जवाब देना है देखने कितना आपको समझ में आ गया ठीक है जी जो सबसे पहले जवाब देगा मेरी तरफ से उसको बहुत सारा प्यार सतकार और अशिरवाद मिलेगा और जो लेट देगा उसको भी मिलेगा लेकिन ऑविसे बात है जो पहले जीतता है उसको तो competition spirit क्या कहते हैं interaction मैंने आपको बताया था जब मैं सबसे पहले तो जवाब देना शुरू करेंगे the center the center of a circle lies in dash of the circle center कहां लाई करता है interior exterior on the circle answer is interior शाबाश बहुत बढ़ी है आगे देखेंगे a point whose distance from the center dash of a circle is greater than the radius lies in the dash of the circle हां जी बताओ a point whose distance from the center is greater अगर क्या होगा is lies in dash of the circle तो यहां पर ग्रेटर तो यहां पर exterior भी लिख सकते हो क्या लिख सकते हो greater भी लिख सकते हो अगर एक circle के radius से बड़ा point ले लेंगे तो कहां चला जाएगा बाहर चला जाएगा the longest chord of a circle क्या होती है अभी बताए थी its diameter is diameter of a circle ठेक है जी एन आर्क is dash when its end are the end of the diameter एक circle के diameter के end point को जोड़ दो तो इस आर्क को क्या कहोगे यहां तैमी circle क्या कहोगे बच्चो पैमी circle बात समया आ गई segment of a circle is the region between an arc and dash of a circle segment किस के बीच का area होता है आर्क और very good chord के बीच का area होता है बेल से पहले पहले जवाब देता है जाओ a circle divides the plane on which it lies in कितने parts देख लो बताई दिया three parts interior exterior यह on the circle यह आगे बात revision की यह बात आगे revision की आगे देखेंगे truth was बताना है t और f लिखना शुरू कर दो कह रहे है line segment joining the center to any point on the circle is radius center से circle के उपर हर एच point के distance को radius कहते है answer is true बिलकुल a circle have only finite number of equal chords कह रहे है a circle has only finite equal chords no this is false एक circle के उपर आप equal chords बना सकते हो infinite यह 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 सारी equal बन सकती है समझ रहे हो यह सारी equal length की बन सकती है if a circle is divided into three equal arcs each is a major arc एक circle को a chord of a circle which is twice as long as radius एक ऐसी chord जो radius से double है उसको आप diameter कहते हो बिलकुल बात सब्सक्राइब sector is the region between the chord and its corresponding arc chord और arc के बीच के area को आप sector कहते हो no उसको आप segment कहते हो उसको आप segment कहते हो sector तो होता है area bounded by arc and radius चेके जी a circle is a plane figure yes a circle is plane figure अच्छा plane figure का मतलब क्या है अगर मैं आपको बोलूँ कि आपके आज पास circular object देखो तो बहुत सारे circular object मिल जाएंगे पापा का सिक्का गोल मम्मी की बिंदी गोल दादी की दवाई गोल सब कुछ गोल दिख जाएगा आपके watch goal आया ना और मेरे सामने जो camera ना वह भी गोल है ठीक है जी और मेरी income के पीछे जो zero लगते हैं वह भी गोल है ठीक है और लेकिन जो मेरी saving है वह भी गोल है गोल समझते हो यानि शून ने वह भी गोल है तो कहानिया पर यह आती है कि हमारे आसपास बहुत साथ चीजे गोल है लेकिन circle नाम की चीज हमारे आसपास कोई भी पाई नहीं जाती आप धरती पर कोई भी ऐसा circle भार घूमता वह नहीं देखोगे circle को बनाने के लिए आपको एक paper चाहिए एक plane surface के उसके उपर आप draw कर सकते हो माल लो आपने circle एक plane के उपर बनाया यानि कागज के उपर आपने circle बनाया उसको आपने काट लिया तो जो काटा हुआ circle नहीं वह सिलेंडर है क्योंकि उसकी कोई मोटाई होगी अच्छा जैकी नहीं होता तो ऐसे 10 circle काट लो 10 circle को काट के एक क्योपर एक क्योपर एक रख लो अगर इसकी thickness ना होती तो य यह एक सिलेंडर बन जाएगा बनेगा की नहीं बनेगा उसकी मोटाई आपको फिर विजिवल हो जाएगी तो एक्टोल में circle नाम की चीज धरती बर दो नहीं है वो धरती पर बनानी पड़ती है यानि एक प्लेन फिगर पर बनानी पड़ती है तो इस प्लेन फिगर नौट आपका बेस बन गया और चलती है चाप्टर की गंभीर और मज़ेदार थियोरम मतलब का मतलब होता है बनाना वो बनाना नहीं जो आप सोच रहे हो केले वाला बनाना नहीं बनाना मतला हिंदी वाला बनाना जो मेरे हिंदी ना बहुत कमजोड है और इतनी भी नहीं कि मैं बनाना ना लिख पाऊँ हाँ, जब एक chord angle बनाती है center पर, तो वो बराबर होंगे, देखो क्या कहा रहे हैं, इसको proof कराते हैं, मान लेते हैं यह दो chords, मान कहा लेते हैं यह, बट यह मान लेते हैं कि यह दोनो equal है, given है कि जो AB है वो CD के बराबर है यह आया center ठीक है जी अब इसको बोलते है subtend करना, यह जो angle बनाया है इन्होंने center पर इसको बोलते है बनाना यानि subtend करना given क्या है, AB जो है, वो CD के बराबर है ठीक है, जी two proof, आपको proof क्या करना है proof यह करना है कि angle AOB जो होगा वो angle COD के बराबर होगा यह आपको proof करना है अब जी proof शुडू हो जाते है proof करने के लिए लगेगी congruency, तो थोड़ा बहुत आगे बढ़ने से पहले congruency revise कर लेगे तो triangle chapter बहुत जल्दी आएगा लेकिन basic congruency हमने 8 में पढ़ ली थी वही लगेगी है आपको तो n triangle AOB and triangle COD इन दोनों triangle को congruent करेंगे AO किसके बराबर है वेटा AOCO के बराबर है और जो BO है वो DO के बराबर है ऐसा क्यों? क्योंकि ये radius है A की circle के सारे radius आपस में बराबर होंगे तो यहां लिख देते हैं radii of same circle radii of same circle और साथ में AB जो है वो CD के बराबर है ये बात आपको पहले ही given थी तो therefore triangle AOB जो हो जाएगा वो congruent हो जाएगा COD के by by SSS similarity criteria similar हो गया? similar होने के बाद तो आप राजा होते हो एक आपका दोस्त था उसका नाम था CPCT angle AOB TOD के बराबर आजाएगा by CPCT अब ये तो मैंने आपको कराया theorem का proof this is the proof of your theorem चीक है ना? लेकिन इस चीज को आपने learn कर लेना है as a concept paper में proof भी आ सकता है two marks का लेकिन concept तो लगे गए लगेगा कि दो chords होंगी ना वो sent अगर दो chords की length equal है दो chords की length equal है तो वो equal angle subtend कर मैं आगे एक शब्द लिख देता हूँ उसको बोलते हैं and wise a versa wise a versa मतलब अगर angle equal हुए तो chords भी क्या होंगी बराबर angle equal हुए तो chord भी क्या होंगी बराबर यानि if if equal angles equal angles are subtended are subtended by chord at center then chords are equal then chords are equal तो chord भी क्या होंगी बराबर equal होंगी बासन में आगे उल्टा भी possible है अब इस से लिड़े एकाद question देखते हैं हमारी बुक्के कोशन है मैं आपको सारी कीम्टी कोशन करा रहा हूँ हलका कोशन कोई नहीं लाया हलके तो आप फुद भी कर लोगे ये कर लिये तो prove that if the chords of a congruent circle what do you mean by the congruent circle देखो circle congruent का बोते थे जब उनके radius equal होते थे when they are radius are equal तो देखो उशांक जो है न वो याद तो कम पढ़ाएगा लेकिन जितना पढ़ाएगा न ये मेरक को अपने उपर घमंड है जितना पढ़ाएगा न वो उत्रा deep पढ़ादेगा कि आपको कई और जाने की जोतनी पढ़ेगी अब congruent circle बच्चों को नहीं पता होता तो बता दिये मुझे पता है न बच्चे हाथ ख़़ा करके पूछते पूछते सार कोंगन सर्कल क्या होता है जबकि छोटी सी बात है लेकिन क्या कहते हैं हमारा जो वीजन है न वो यह है कि यहाँ पर कोई भी डाउट सिली नहीं है क्योंकि यहाँ पर हम इसी वीजन से पढ़ारे हैं कि हमारे साहमने जितने भी डाउट आएंगे कॉंन नोंसिली मान रहे है क्योंकि डाउट सी तो है बच्चों के चाहि वो सिली हो नोंसिली हो उससे ब्चुन नहीं हो ईडाउट डाउट रहेगा कोई कोशन नहीं रहना चाहिए दिमाग में सब्टेंड इक्वल एंगल एड दियर सेंटर दो कॉड्स हैं दो सरकल हैं और दोनों क्या है बेटा हमारे सरकल है ठीक है जी अच्छा मैं सरकल तो बहुत बढ़िया बनाता हूं न सब्टेंड इक्वल एंगल एड दियर सेंटर इन्होंगी इस वाले एंगल के क्या है बेटा बराबर है ठीक है प्रूफ करना है कि कॉर्ड भी बराबर हो गिवन क्या है गिवन यह है तर्कल विद सेंटर ओ तर्कल विद सेंटर ओ तर्कल विद सेंटर ओ तर्कल विद सेंटर ओ डाश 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 एंड एंगल A, O, B जो है वो बराबर है C, O, D के ठीक है जी? ओके, टू प्रूव आपको प्रूव क्या करना है? अच्छा मैंने A, B ही नहीं लिखा sorry तो जो A, B है वो C, D के बराबर है यह आपको प्रूव करना है यह बराबर है सर्कल कॉंग्रूंट रूफ कर लोगे बिल्कुल अपॉजिट है जो अभी किया अपने यह घालो मेर से यह हैं ट्रयंगल एऊ भी एंट ट्रैंगल सी ओडिश दी सो अब यहांपर देखेंगे जो औya है, वो c o dash के बराबर है क्यों congruent circles ऐसे लिख लो और भड़िया तरीका से मैडम खुश हो जाएगी नाच ना start कर देगी कि बच्चों को इतना बड़ी आता है क्या statement लिखेंगे एंग्रेजी में की रेडियाई of two congruent circles ठीक है ना of two congruent circles गिवन लिखो के मज़ा नहीं आयो एंगल a o b जो है वो बराबर है c o dash d के ये बात आपको गिवन है और जो o b है वो o dash d के बराबर है सेम कारण आजाएगा जो उपर दिखा था तो ट्राइंगल a o b congruent हो गया ट्राइंगल c o dash d के बाए कि एस एस सिमिलारी कांग्रुएंट सी क्राइटिरिया कांग्रुएंट हो गए ऐसे से अब ऐसे से हो गए तो देयरफोर a b जो है वो c d के बराबर आ जाएगी बाए प्राइग याद आई जाता है तुरंत बात समझे आ गई clear है तो यह वाला concept आपको समझने आ गया प्राबर होगी तो अंगल बराबर होंगे तो जो चाचा है वही बतीजा है ठीक है न थोड़ा से फंट वे पड़ो ठेक है चल मारके पड़ो concept बढ़े असान है ऑके चलो अब बढ़ते हैं एक नई थियोरम पर दोको थियोरम भूसारी है पहली थियोरम आपने लिख ली अ byset a chord is perpendicular to the chord ठीक है जी अब देखो यह दो बाते हैं यहां पर मैं इसको इसका सरांश यहां पर लिख देता हूं ठीक है जी यह तो है हमारी NCRT की बाते हैं मैं sympathy बात लिखता हूं perpendicular का सहिन है perpendicular from center to chord to a chord byset the chord byset the chord perpendicular from center to chord बताता हुँ अभी वो उसको byset कर देगी अगर वो byset कर रहे तो पर्पेंडिकुलर होगी, पर्पेंडिकुलर है तो बैसेक्ट करेगी, वाइसा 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 पूरे चाप्टर पे चलेगा, देखो, ये एक सेंटर है, ये एक कॉड है, अगर हमने इसके ओपर पर्पेंडिकुलर ड्रॉ किया, तो ये बैसेक्ट करेगी, और अगर बैसे कर रही है तो यह दोनु एक की बात लिखी है वासा वासा थे क्या न सू जिवन क्या है जिवन यह यह है कि जो ओस्टी है वो पर्पेंडिकुलर अच्छा इसका ना पोजिट भी आएगा आपको पता है ना इसका पोजिट भी आएगा कि वो बोलेगा A C B C बराबर है प्रूफ करो कि यह परपेंडिकुलर है ठीक है ना ओके वो कर लेंगे अब देखो इसको प्रूफ करने से पहले आपको करनी पड़ेगी छोट उसी कंस् यह फिट योरम बता रहो जो पेपर में आती है तुमारे और इस से लेटे कोशन बहुत सारे हैं क्या कहा रहो है विजा इसको जॉएन कर लो इसको भी जॉएन कर लो तो आमने जॉएन कर दिया A O को और our पू मेंगों यहां देखते हैं पूसendों किया गिया रहा है पूफ कह रहा है अट हर थेयोरम प्यूर्य करांगा जो आपको नीडीड है आपके सिर्फ बताऊँ वा यह बात भी नीडीड है और थेयोरम एइन दुर्म को कॉंग्हेंट करेंगे इन ट्र्यैंगल OCA and triangle OCB इन triangle को कर दो congruent देखो पहले तो आगया हमारा 90 degree फिर आगया हमारा radius बराबर होता है फिर आगई हमारी side common है तो RHS याद आगया angle OCA angle OCB क्या आगया विट्टा each 90 degree क्या आगया each 90 degree आगया ठीक है जी अब इसके बाद OC आगया OCB आगया अब क्या आगया जो हमारा AO है वो BO के बराबर है सेम बही बात आगयी radii of same circle radii of same circle ठीक है रहा क्या आगया radii of same circle और जो ये height आगयी height क्या है OC जो है वो OC के बराबर है वो side आगयी हमारी common तो right angle है hypotenuse है और एक side है तो triangle OCA congruent हो गया triangle OCB के by by RHS अब इससे क्या आया बेटा हमारा AC जो है वो BC के बराबर आगया by CP CT है अब इसका उल्टा भी आप से पूछा जा सकता है ये याद रखना तब क्या होगा आपको ये पता होगा तब आप इन दोनों triangle को congruent कर लोगे side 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 और side उससे ये वाला angle और ये वाला angle बराबर आ जाएंगे अब अगर मालों एक angle 1 है और एक angle 2 है यहाँ पर बता देता हूं तो ट्वाइस ओफ 1180 आ गया तो एंगल 1 की वेल्यू आगी बटा नबबे डिग्री तो अगर नबबे है तो एंगल 2 भी कितना होगा बटा नबबे होगा ठेक है तो 1990 भी प्रूफ कर दिया इसको कर लेना इस यूर होमवर्क इसको उल्टा वाला पोर्शन आप प्लीज इस को निपटाएंगे बसमन में आ गई है आगे बड़े चलो इससे लिवी कोशन है हमारे पास ही बहुत ही जड़ा इंपोरटन कोशन है हमारी टैंपॉइंट सीड़े जो दो points पर intersect कर रहे हैं यह रहा A और यह रहा B ठीक है जी, prove that their center lies on the perpendicular bisector of common cord this is the common cord AB is the common cord of both the circle, this is O and this is O dash कहरें जो इसके center lie करेंगे वो AB के perpendicular bisector के उपर लाई करेंगे माल ले देंगे, यह C है आपको prove करना है, A C B C के बराबर है और यह angle आपको prove करने की यह 90 degree के भी है, ठीक है जी तो given given लिख ले न to prove, आपको prove क्या करना है, बस यह देख लो कि O, O dash जो है, इस perpendicular bisector on AB, यह प्रूफ करना है, तो इसके लिए भी आपको कुछ joining, winding करनी पड़ेगी join कर लेंगे हम किसको बेटा O A को, O B को, O dash A को और O dash B को, ठीक है जी join O A O B O dash A and O dash B को, ठीक है जी proof proof क्या कह रहा है बिटा हमारा, proof यह कह रहा है, कि अब देखो बहुत कंभीर है, डंक से समझना थोड़ा सा कमर, ऐसे कान कर लो important है, क्या कह रहा भी यह पहले ले लो बड़े triangle कारा नहीं उता दूंग, ऐसा क्यों किया इन triangle O A O dash and O B O dash इन दो triangle को कर दो congruent, क्यासे, जो O A है, वो O B के बराबर है, radii of same circle, और जो A O dash है वो B O dash के बराबर है, कारण क्या है बिटा, radii of same circle radii of same circle बात समया गए, A O जो है, वो B O के बराबर A O dash जो है A O dash, B O dash के बराबर है और तीसरी चीज़ आ गई, O O dash O O dash के बराबर है वो है common, समझने की कोशिश करेंगे, ये तो इसके बराबर है, एकी circle के radius है ये भी एकी circle radius है और ये क्या है, common आ रही है तो उपर वाला triangle और नीचे वाला triangle SSS से congruent हो गया वर हमने ये किया क्यों? अभी बताता हूं कि हमने ये क्यों किया by SSS हमने ये इसलिए किया कि ताकि हमको ये वाला angle ये वाले angle के बराबर में जाए देखो आपको करनी है AC और BC को बराबर जब हमको AC और BC को बराबर करना है तो हमें इन triangle पर इन triangle को congruent करना पड़ेगा और उन triangle को congruent करने के लिए अभी तक में पास सिफ एक radius था और एक common side थी और कुछ भी नहीं था तो एक angle हमको create करना पड़ा तो यहां पर आया कि angle 1 जो है वो angle 2 के बराबर है by CPCT बासन में आ गई ओके ये आ गया angle 1 angle 2 के बराबर आ गया by CPCT अब आप छोटे triangle congruent कर लो और enjoy कर लो G1 को ठीक है जी अब नाव in triangle कौन सा OCA and triangle OCB इन दो triangle को congruent कर लो कैसे एक तो आ गया OA जो है वो OB के बराबर है radia of same circle angle 1 जो है वो angle 2 के बराबर है proved above और जो OC है वो OC के बराबर है common है ठीक है ना तो therefore triangle OCA congruent हो गया triangle OCB के by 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 SAS congruency criteria अब ऐसा हुआ तो इसका मतलब आ गया कि जो AC है वो BC के बराबर आ गया by CPCT तो ये bisector तो prove हो गया perpendicular proof करने के लिए same way काम कर लेंगे दियान से देखो इस angle का नाम देलो 3 इस angle का नाम देलो 4 तो angle 3 जो होगा वो भी तो angle 4 के बराबर होगा by CPCT and angle 3 plus angle 4 का सम कितना आ गया 180 तो angle 3 4 की जगा भी 3 180 180 क्यों आया linear pair एक line के उपर दो same angle अगर एक line के उपर दो angle बनते हैं दोनों का सम कितना होता है 180 तो ये आता है twice of angle 3 is equal to 180 आया angle 3 की value कितनी आ गई बेटा हमारी 90 डिगरी आ गई और वो angle 4 भी होगा तो therefore ये बात हमारी prove हो गई कि ये perpendicular भी है और ये bisector भी है ठीक है जी तो therefore o o dash is perpendicular bisector on a b a b की ओपर क्या है perpendicular भी है और bisector भी है बात संग में आ गई है अभी वच्चों को चलो बहुत ही बढ़ी है तो ये question काफी अच्छा है और important है important ही लाया है आगे देखेंगे अब ये भी एक theorem है जेकिल इसका कोई proof नहीं करना आपको ठीक है न no proof required no proof required ना है ना हम दे पाएंगे आपको ना ही आपको चाहिए ठीक है न आपको से अब इसको समझना है feel करना और इसको apply करना है क्या कह रहे equal chords are equidistant from the center ये कह रहा है equal chords देखो पहली बात तो करेंगे equal को और समझा गया equidistant की बात कर लो equidistant मतलब equal distance equal distance और distance जो होता है हों हमेशा perpendicular distance होता है अब मैं ये क्या कह रहा हूँ ये बात कहां खोल के सुन लो ये जीवन की सबसे important बात है तुमारे मान लो कि एक line है तुमारे सामने की दिवार है और ये तुम हो ठीक है ये तुम हो ठीक है जी तुम्हें इस दिवार को छूना है कैसे छूओ दिवार को छूने के कितने तरीके हैं बहुत सारे एक ये भी एक तरीका है एक ये भी एक तरीका है एक ये भी एक तरीका है, एक ये भी तरीका है, एक ये भी तरीका है, एक ये भी तरीका है, तो जो भी परपेंडिकुलर वाला तरीका होगा, जो बिलकुल सीधा तरीका होगा, जो बिलकुल परपेंडिकुलर होगा, वो सबसे छोटा होगा, और वही डिस्टेंस होता है, पर हम बात कर रहे हैं perpendicular distance की, तो equal distance भी होना चाहिए और perpendicular भी होना चाहिए, तो मैं आपको क्या क्या रहा था, एक chord है, एक circle है, अगर ये chords बराबर है मेरे प्यारे बच्चों, मेरे बहुत ही ज़्यादा प्यारे बच्चों, अगर ये chords बराबर हैं, तो इनका दूरी center से, इनक OCD के बराबर होगा, then OM जो है, वो बराबर होगा, ON के, and vice versa, equal chords are equidistant from the center, and if distance is equal, then chords are also equal, अंग्रेज जी is very very high today, तो में आ गया, अगर chord बराबर है, तो distance बराबर होगा, अगर distance बराबर है, तो chord, और distance is always perpendicular, mind it, सिक है जी, तो equal chords are equidistant from the, given center, not it, clear है, याद रख लेंगे इसको, you have to learn it, you have to learn it by heart, then copy उठाओ, और इसको भी theorem के लिस्ट के अंदर, प्रमानित कर दो, चलो जी, आप इससे later कुछ कोशन है, इससे later जो कोशन है, वो सबसे धुवादार कोशन है, यह paper में कितनी बारी आया है, तुम खुद अंदाजन लगा सकते हैं, कह रहे हैं, two intersecting, अब यह न, दो कोशन आएंगे, एक यह वाला है, और एक यह वाला है, यह दोनों एक दूसे के opposite है, तो एक मेरा, एक तुम्हारा, ठीक है न, तो मैं यह वाला करा जेता हूँ, मैं कोई cheating नहीं कर रहा है, मैं कोई चलाक बरो नहीं हूँ, ठीक है, असान कोशन है, मैं आपको यह अला पहली बताओंगा, वाईसा वरसा आप खुद कर लेंगे, अब देखो तो सही मज़ा आ जाएगा, कह रहे हैं, यह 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 एक सर्कल है, दो कोट सर्कल की, सर्कल के अंदर ही इंटरसेक्ट कर रहे हैं, if two intersecting quads of a circle makes equal angle with the diameter, this is the center and this is the diameter, यह यह वाला जो angle है, यह वो इस वाले angle के बराबर है, दो intersecting quads diameter से same angle बना रहे हैं, ठीक है जी, okay, let's say this is A, this is B and this is C and this is D, got it, ठीक है जी, और let's say इसको नाम हम देते हैं P, और यहाँ पर हम altitude draw कर लेते हैं, ठीक, construction, इसका नाम देते है M, और इसका नाम देते है N, very important question, ठीक है ना, पहले दो लिख लो given, given क्या है, जो हमारा angle 1 है, वो angle 2 के बराबर है, पहली बात, ठीक है ना, दूसरी बात to prove, आपको prove करना है कि cause बराबर है, cause यानि आपको prove करना है कि जो AB है वो CD के बराबर है, उसके लिए आपको एक construction करनी पड़ेगी, आपको draw करना पड़ेगा, आपको draw करना पड़ेगा, OM, OM को perpendicular on AB, and ON को perpendicular on CD, ठीक है आपने क्या किया, OM को AB पर बनाया, ON को CD पर बनाया, perpendicular, got it, prove देखो, आओ जी, prove बहुत ही simple है, जहां से देखेंगे, पता चली क्योंगा, अगर ये perpendicular बनाया है, तो एक तो हो गया ये 90 degree, एक हो गया ये angle, और ये एक हो गयी common side, तो angle, angle side नाम की theorem बड़ी थी हमने, ठीक है न, तो in triangle, O, M, P, and triangle, O, N, P, O, N, P, ठीक है जी, अब नहाँ देखो, जो angle, O, M, P, is equals to O, N, P, क्या हो गया बिटा, each 90 degree, ठीक है न, angle 1 is equals to angle 2, ये बात आपको already given है, और जो P, O है, वो P, O के बराबर है, क्योंकि common है, बास समझ में आ गई, तो therefore triangle, O, M, P, जो है, वो congruent हो गया, O, N, P, के by, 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 angle, angle side, by angle, angle, side, तो उससे क्या आया, उससे क्या आया, कि जो हमारा O, M है, वो O, N, के बराबर आ गया, by C, P, C, D, बठ हमें ये तो proof करना ही नहीं है, हमें तो O, M, को O, N, के बराबर थोड़ना करना था, हमको करना था, A, B, को CD के बराबर, हमको क्या करना है, मेरे प्यारे बच्चो, A, B, को CD के बराबर प्रूफ करना है तो हो तो गए अगर OMON बराबर है if equal quads are equidistant from the center equal quads are equidistant from the center हो गया खतम यहीं का नहीं है यानि अगर distance बराबर होगा तो cod बराबर होगी cod बराबर होगा तो दूरी बराबर होगी ठीक है ना तो which implies that कि जो AB है वो CD के बराबर है क्या लिखेंगे equal quads are equidistant from the center बात समझे आ गई आया ना चले आ गई चलो तो यह हो गया प्रूफ अब आपने क्या किया इन दोनों triangle को concurrent किया जिससे OMON के बराबर आ गया तो AB भी किसके बराबर आ चुकिये बड़ा CD के अगला question just opposite है if equal quads of a circle intersect within the circle now quads are equal you have to prove कि वो angle बराबर होगा अब ध्यान सुन लो उल्टा आपको खुद करना है लेकिंसेंट तुम्हारा भाई दे रहा है same figure बनेगी अगर quads बराबर है तो OM जो होगा वो के बराबर होगा ठीक है जी ओके एक 90 डिग्री हो चुका है और एक आगया common तो 90 common hypotenuse हो गया और एक side हो गई रहे चैसे क्या हो जाएगा तुरंट वीडियो के बाद या वीडियो रोक कर आगे बढ़ना पहले इसको कर लो फिर बढ़ना फिर आपने क्या करना है मुझे बताना है comment section में कि सर हमसे हो गया या नहीं हुआ ठीक है जी ओके चालो बहुत बढ़ी है आगे बढ़ रहे हैं अगला काम क्या क्या कह रहे है if a line intersects two concentric circles इसी topic की ओपर एक और question आया कह रहे है if a line intersects two concentric अब concentric circles क्या होते हैं ऐसे circle जो जो सर्कल से कितना घेम पैदाव रखा है ऐसे circles जिसका radius same हो, center same हो, radius अलालाओ, ऐसे circle जिसका same center हो, same center but different radius हो, उसको आप क्या कहते हो, concentric circle, यह circle आ गया, एक यह circle आ गया, ठीक है जी, okay, कह रहे हैं, if a line intersect two concentric circles, दो intersect, ऐसे हो गई, ठीक है जी, with the same center, ठीक है न, at point O, यह center ओदे रखा है, A, B, C, D पर, यह आ गया, A, या गया, B, या गया, C, या गया, D, प्रूफ करना है, A, B, जो है, वो CD के बदे, ठीक है न, two proof, आपको क्या प्रूफ करना है, कि जो A, B है, वो CD के क्या है, बराबर है, इसको प्रूफ करने के लिए, आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ construct करना पड़ेगा, construct मामूली सी चीत, देखो हर एक line के पर एक altitude तो होत एक O, M, बनाना है, परपेंदिकुलर, O, M, ड्रॉफ करना है, परपेंदिकुलर टू, A, D, अब A, D पर बनाओ, B, C बनाओ, बात तो एक ही है, अब कर लो proof, ठीक है जी, अब बहुत ही सिंपल है, देखो, जो A, C होगा, sorry, जो A, M होगा, जो A, M होगा, क्या वो D, M के बराबर नहीं होगा, ठीक है जी, और विस्तार में अगर आपको पढ़ाँ, जो कि मेरा धर्म है आपको पढ़ाना, वो यह कहते हैं कि जो O, M है, वो परपेंदिकुलर है, A, D के, तो therefore जो A, M होगा, वो D, M के बराबर होगा, अगर O, M परपे स्थास, परपेंदिकुलर फ्रॉम, सिंकर टू काउड, क्यो सबिसी कर्ण को जो परपेंदिकुलर फ्रॉम सिंकर टू कॉर्ड, जो एकोल हिस्तोर में, डिवाइट कर देता है, तो यह थो कहली आगी, हमारी हमारी पहली बात है, फस्ट ले लेंगे, पिमिलर्ली, इसी प्र गत्रकार जो O-M है वह पर्पेंडिकुलर है बेटा एडी के भी, वी ची के भी है, आप करेंगे जो O-M है वो B-C के भी क्या है बच्चो पर्पेंडिकुलर है OM BC के भी क्या है बच्चो perpendicular है परपेंडिकुलर है की नहीं है बिल्कुल है तो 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 BM जो होगा वो भी किसके बराबर होगा PM के BM किसके बराबर होगा CM के कहानी यहां पर सेम आएगी perpendicular from center to the court इसको ले लेंगे हम second क्या ले लेंगे second अब common sense लगा लो यह पूरा जो है AM जो है वो MD के बराबर है और जो BM है वो MC के बराबर है अगर हम इसको subtract कर ले बहुत बच्चे समझी चुके होंगे मैं क्या करने वाला हूँ subtract कर ले 1 and 2 को तो AM में से BM चला जाएगा और DM में से CM चला जाएगा तो AM में से BM गया क्या बचा AB बचा और DM में से CM गया क्या बचा CD बचा काफी खुबसूरत कोशन concentric circle का भी ज्यान मिलता है और perpendicular from center to the cord bisect the cord इसका भी आप use सीख जाते हो चलो आगे बढ़ते हैं बढ़ा अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बाद बताऊं कि आपको जीवन में ना तीन लड़कियों को नहीं भूलना जब तक आप नहीं थे नो तब तक तो मत भूलना भाई प्लीज एक का नाम है रेश्मा एक का नाम है सल्मा और तीसरी है मंदीब क्योंकि इनसे लेड़े कोशन है हमारी NCRT के अंदर जो की बड़ा ही खतरनाक सा कोशन खतरनाक मुश्किल हो ला नहीं मतलब बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट कोशन है तो इसको भूलना नहीं है ना रेश्मा भूलो ना सल्मा को भूलो और ना मंदीब को भूलो क्योंकि यह तीनों भी बुरा मान जाएंगी और नंबर भी बुरा मान जाएंगे तो एक है रेश्मा एक है सल्मा और एक है मंदीब तीनों लड़कियां क्या कर रही है पारक में पारक में नी पारक में खेल रही है है एक पार्क है क्या लिखा है अर प्लेंग एक गेम बाय स्टैंडिंग ऑन ऐस सर्कल ऑफ रेडियस फाइव मीटर द्रॉन इन आ पार्क को के अंदर एक सर्कल है तर्कल के ऊपर यह खड़े होकर आं दुशरकल यह गेम के लिए गे यह कैच अम catch catch him catch खेलिए ने all the PFF तो पर जैब रेशमा थो सब्सक्सक्रिदब टो है यह भी कितना बिटांव मेज में निकालना है और जो रेडियस दिया हुआ है जो radius है वो 5 meter है समझे अब इस question को अगर आपने समझ लिया तो लिखतो आप खुदी लोगे समझ लो समझना क्या है मालो यह center है इसको भी join कर लिया इसको भी कर लिया तो यह 5 है यह 5 है एक construction कर लिया n बना दिया ठीक है न तो इसके अंदर एक construction होती है छोटी सी कि आपने draw कर लिया आपने क्या कर लिया प्यारे बच्छो ड्रॉ कर लिया on perpendicular to rs on perpendicular to rs अब बड़े ही ध्यान से देखना बहुत ही ध्यान से तो अगर यह बेटा perpendicular है तो यह दो parts में डिवाइड कर देगा ठीक है जी since on जो है वो rs के perpendicular है ठीक है ना तो therefore जो rn है और जो ns है वो तीन-तीन मीटर के आ जाएंगे बेटा जब यह पूरा ही 6 मीटर है तो यह 3 और 3 मीटर के आ जाएंगे ठीक है जी अब हम बात करते हैं in triangle onr से कर लो या ons से कर लो आपकी इच्छा है तो इन ट्राइंगल onr ठीक है न अब देखो onr की बात करेंगे तो जो on कितना है पता नहीं लेकिन nr कितना अभी निकाला था 3 तो यह आगया 9 तो 16 is equals to on का स्क्वेर तो on की value आगई 4 मीटर on की value कितनी आगई बेटा 4 मीटर आगई ठीक है जी अब जाद देखो अब जो मैं बात लिखने वाला हूं वो देख लेंगे area of triangle osr क्या बराबर नहीं होगा area of triangle osr देखो थोड़ी थोड़ी न offline की भी promotion करनी जरूरी है osr का area osr के area के बराबर होगा किनी होगा और इसमें भगवान का नाम भी छुपा हुआ है तो osr का area osr के बराबर होगा किनी होगा common sense की बात है मेरा वजन मेरे वजन के तो बराबर ही होगा irrespective मैंने नापा कैसे हो कैसे भी नापू बराबर आएगा ठीक है ना अगर area of triangle osr है तो अगर मैं base ले लू rs और height ले लू on और यहाँ पर मैं दुवारा निकालने के लिए base ले लू os और height ले ले लेता हूँ area तो same आना चाहिए ना और आएगा भी rs base कितना है बेटा 6 on height कितनी है बेटा 4 half base कितना है बेटा os 5 rl कितना है we don't know rl आ गया बले बले हो जाएगी half से half कट गया 24 upon 5 rl आ गया तो rl की value आ गयी 4.8 meters rl आ गया 4.8 meters ठीक है जी rl आ गया 4.8 meters तो rm निकालना है therefore जो rm होगा वो twice of rl होगा फिर वही बात perpendicular from center to the cord by sex the cord ठीक है जी तो rm जो होगा वो twice of rm हो जाएगा यह आया था हमारा 4.8 तो rm हो जाएगा हमारा 9.6 meters बात पते की थी गांट बन कर रख लो important question है तीनों को नहीं बुलना ठीक है जी and for girls आपको तीन boys को नहीं बुलना वो है अंकुर एक है सयद और एक है डेविड लड़कों को रेश्मा सल्मा मंदीब नहीं भुलनी और लड़कियों को अंकुर सयद और डेविड नहीं भुलना ठीक है जी आजओ जी असर भाई लड़किया कहें पीछे रहें वाई शुट बॉइज है वाल्दफन आया ना बच्चे लोगों तुम चलो कोई बात है नहीं आज को सब चल रहा है तो कह रहें अच सर्कुलर पार्क अफ रेडियस 20 मीटर इस सिच्चुएटी इन ए कॉलोनी यह सारी कहानिया पार्क से स्टार्ट होती है आप अब आप देख रहे हो अरे यार यह रभ कहा है नहीं नहीं आए नहीं और फिर पारक बोल रहा हूं मैं बिस्कुट बोलता हूं बिस्किट की जगा तो मेरी हिंदी और इंग्लिश दो नहीं कम जो रहे हैं मैस मेरी स्ट्रॉंग है क्या बात क्या दी मैंने सर्कुलर पार्क ऑफ रेडियस 20 मीटर इस सिचुवेटिड इन कॉलोनी तीन बॉइज हैं अंकुर है सयद है और डेवि खाकर दूर तक दूर्सरे ग्लाश में और भी करके इहां दूर से बोलो न आवाज द cured झाती है परे जए चैजी होती है उसकी तो वह पार्क में भी ऐसी of each phone, यानि आप AS, SD और AD, equal triangle है देखो, यह triangle क्या है equilateral, since अंकुर का सहीद से सहीद का डेविड से और डेविड का अंकुर से तो distance है वो बराबर है, तो therefore triangle ASD is an equilateral triangle, ठीक है जी, तो therefore जो OR होगा वो 20 का half हो जाएगा अब सर्ये कौन सी नहीं बला लेहाए, आप हमारे लिए, यह 20 है तो यह 10 हो जाएगा, आदा कैसे होगा, मैं आपको उताता हूँ, ऐसी थिवर्म जीवन में नहीं पढ़ी होगी, आज पढ़ा रहा हूँ, और यह हमारी बुक में भी नहीं है, यह बचपन में यह शायद कहीं सुनी हो, यह आगे जागे कहीं सुनोगे, वो है कि जो एक altitude होता है, इकुलेट राइंगल का, उसको center two ratio one में डिवाइड करता है, ठेक है जी, क्या, center divides, center divides, altitude, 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 यानि height, of equilateral triangle in two ratio one, इस चीज़ को याद रखेंगे, तो अगर यह 20 है, तो यह कितना हो जाएगा, 10, अगर यह 50 है, तो यह 25 हो जाएगा, यह R है, तो यह R by 2 हो जाएगा, यह याद रखना, ठीक है न, बास, अब in triangle OSR, फिर से आ गया तुमारा OSR, in triangle OSR, जो OS का square होगा, वो OR का square, और SR के square के बराबर होगा, OS का square हो गया 400, OR का square हो गया 100, SR का square आ जाएगा, 300 is equals to SR का square, SR की value आ गई 10 root 3 meter, क्या आ गई, SR की value आ गई 10 root 3 meter, तो therefore SD का मतलब क्या आ जाएगा, 20 root 3 meter, यही आपको निकालनी थी, length of each string, अंकुर से सहियत, सहियत से डेविड और डेविड से अंकुर तक की जो wire का distance है, length है, वो कितनी है, 20 root 3 meter, और अगर आप चाहो, तो root 3 की value भी डाल सकते हो, 1.732 meters, यह भी आप डाल सकते हो, बासांजा आ गई है, clear, दन है, आगे बढ़े, चलो, यह दोनों question लाजवाब थे, अब इनकी भी माताश्री, पिताश्री को मैं लेका राता हूं, इनके नहीं, अंको से डेविड के नहीं, इसको short form होती है, degree major theorem या angle major theorem, degree major theorem भी कहते हैं इसको, ठीक है जी, कहीं teacher यो theorem, कहीं teacher यह degree major theorem लिखने के लिए मना करते हैं, तो I advise कि आप पूरा ही लिखे paper में, जहां पर भी इस्तमाल होगी न, तो यह आपको statement याद करनी पड़ेगी, ठीक है न, तो आगई degree major theorem, degree major theorem क्या है, मैं आपको जाता हूं, कहते हैं कि एक circle है, कि एक circle है, यह आ गया, ऐसे, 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 यह ऐसे ले लो, एक arc, क्या कह रहा है, the angle subtended by an arc at center, is double of the angle subtended by it on the remaining part of the circle, if this is x, then this is x by 2 degree, यह 100 तो उपर वाला 50, इस arc ने, कौन सी arc ने, समझना, इस arc ने, center पर जो angle बनाया, वो अगर x है, तो उसी arc ने, बाकी बच्चे हुए remaining part of the circle पर, कहीं पर भी angle बनाया, मान लो यह भी बनाया, मान लो यह बनाया, मान लो यह बनाया, यह सारे x, y, 2 के होंगे, यह सारे x, y, 2 के होंगे, थोड़ा सा आपको और critique तरीक तरीके से पता देता है, ठेक है, ना, अच्छे से erase करके, चीजों को दुबारा से बताता हूँ बतब कहने का ताथ पर ने मेरा गलत नहीं था वो वही था कि एक सेंटर ये एक आर्क आ गया इस सेंटर पर इस आर्क ने जो एंगल बनाया लेट से हस्टौ डिगरी का बनाया तो अब ये ही आर्क पूरे पर कहीं भी एंगल बना लेगी वो पचास का होगा ठीक है ना कहीं पर भी बना लो यहां पर बना लो तो ये रहा और ये रहा ओहो क्या बना दिया हमने ये रहा ठीक है जी ये रहा ये कितने का होगा बेटा पचास जिगरी का होगा इधर होगा इधर होगा ये भी कितना होगा बेटा पचास जिगरी का होगा ये होगा ये होगा ये भी कितना होगा पचास जिगरी का अभी तो ये minor arc ने बनाया ऐसे semi भी बना सकती है और major भी बना सकती है बासन में आ गई angle subtended by an arc अच्छा इसका proof भी है इसका प्रूव भी है जो मैं आपको एक 10 मिनट कॉंसेप्ट की वीडियो में लाकर दूँगा ठीक है जी इसका प्रूव भी आएगा और 10 मिनट कॉंसेप्ट की वीडियो में उसके लेटर हम कोशन भी कर सकते हैं ठीक है बासल में आ गई तो क्या है ध्यार समझना दुबारा स समझे लो अगर यह Semi Circle पर होता है इंगल 90 सेरकल के अंदर सारे 90 डी होते हैं यह दा लो यह सैमि सेब्स ररकल है यह ओ भी आ गया और यह सी आ तो यह Jungle 90 की डीकरी को बोलते है ele G ziemi सरकल क्या होता है Angle in sociais Southern सेरकल BENansen सेय कितने भी Angle बना लो कितने क्यों पर यही लग रही है एक आर्क ने सेंटर पर जो एंगल बनाया रिमेनिंग पार्ट अब यही बात आप अप्लाई कर सकते हो मेजर प्रक्टर पर भी अब ध्यान से समय ना यहां गया मेजर इसने एंगल बनाया यहां पर माल लेते हैं 240 डिग्री का किता बनाया 240 अब यह वाला इधर बनाएगा अगर एंगल तो यह कितने का ओजाएगा विट्टा 120 डिग्री का क्या बनाएगा 120 डिग्री इसको में रिवर्स भी करके दिखा सकते हैं और अच्छे समझ में आता है बच्छों को आओ देखो समझ लो प्रूफ मैं करा दूँगा चिंता मत करो ठेक है जी अब यह आया यह एक मेजर आर्क हो गई यह क्या होगई मेजर आर्क हो गई यहाँ पर जो एंगल बन रहा है वो कितना बन रहा है 240 अब इसी आर्क ने रिमेनिंग पाट आप दा सर्कल दिस इस दा रिमेनिंग सरकल यहाँ पर बनाओगे तो यह आपको देगा 120 दिखरेगा बास में आ गए ठेक है जी समझ में आ गया आप इससे बहुत सारे कोशन है वह भी मैं आपको करा देता हूं ठीक है ठीक है अभी इसको दुबारा आएंगे पहले इससे लिट कोशन देख लो इससे लिट कोशन बनाया है वह बनाया है 90 डिग्री का तो रिमेनिंग पार्ट ऑफ दा सरकल पर कितना एंगल बनाएगी बेटा वह 45 डिग्री कर लोगे हूंवर्क देख लो मज़दार दे दिया तुमको काम मैंने आया ना क्या किया रहा है ए बी सी आर्दर फ्री पॉइंट्स अंदर सरकल विद असेंटर ओ सच डैट वो तीस डिग्री का था वो साट कन्फ्यूज कर रहे थे हमको लेकिन हम थोड़ना कन्फ्यूज होंगे यह टोडल कित आपको याद रखनी है क्या बोलते हो चलें ओके ठीक है अब इससे लेड़ कोशन आएंगे इससे लेड़ कोशन अभी आएंगे चलो एक और करा हूं यह लो इंपोर्टेंट कोशन करा जाते हैं वेरी इंपोर्टेंट पहली बात हो जमेंट्री का पहला रूल है फिकर नही हाबं है वह रेडियस के बराबर है कि कि यहांनी यह नी यह लो है जो भी ओ है वह उपके बराबर है तो देर्फोर practice safety of me in this hour ִप्लेन हो गया 180 एको ने तो यह वी जो आएगा वह 60 डिगररी का यहाएगा एक्विलेटरल ट्राइंगल के सारे एंगल 60 डिगरी के होते हैं मैंने इतना ही पढ़ा भी आए पढ़ते हैं find the angle subtended by this chord at point on the minor's arc कुन सी arc पर minor पर और major पर यह तो major हो गई यह हो गई minor तो आपको AMB निकालना है और ANB निकालना है यह वाड़ा तो निकल जाएगा यह 60 है तो यह भी निकल जाएगा यह निकल जाएगा आओ angle AOB जो होगा क्या वो twice नहीं होगा ANB के क्यों होगा degree major थ्योरा मैं यह लिख रहा हूँ आपको hint देने के लिए लेकिन आप कौन से लिखोगे पूरी statement तो AOB 60 degree था twice of ANB तो देरफोर angle ANB कितना हो गया बेटा हमारा 30 degree ठीक है यह यह आगया 30 degree अब यह वाला angle निकलने के लिए 2 minute wait करो पहले चलो एक concept पर ठीक है जी एक 2 concept आपका wait कर रहे है 2 minute का concept है समझाऊंगा angle इना same segment यह एक circle है अब आपको segment बतानी है कौन सी है देखो यह भी एक segment है और यह भी एक segment इस segment की बात करते है इस पे आप जितने भी angle बना लो वो सारे same major के होंगे यह x है तो यह भी x होगा यकीन मानो यह भी x होगा और ऐसा नहीं है उसी बात major के लिए वो है लागो अगर आप minor पे भी बनाओगे तो यह भी x हो गया यह भी x हो गया यह भी x है बताँ y ले लो यह मत्ताँ समझे ना कि वो 50 है तो यहां भी 50 आएगा नहीं एक segment पे बनने वाले सारे angle का major same होता है ऐसे यहां पर भी रहा और ऐसे ही यहां पर भी रहा angle इना same segment कहा जाता है ठीक है बेटा याज रखोगे और most important चीज होगी cyclic quadrilateral क्या हो गई cyclic quadrilateral यह एक circle है cyclic quadrilateral वो होता है जिसके चारो point circle पर लाई करते है एक ऐसा quadrilateral जिसके चारो point circle पर लाई करे है उसको cyclic कहते है इसकी पहचान होती है पहचान क्या होती है इसके जो opposite angles होते है वो supplementary होते है supplementary समझते हो ना supplementary का मतलब होता है जिनका sum 180 होता है जिनका sum क्या होता है is 180 degree यानि जो angle B और D होगा angle B plus angle D होगा वो 180 degree का होगा और जो angle C C और angle A होगा angle C और angle A होगा वो भी किते degree का होगा 180 angle C और angle A होगा वो भी किते degree का होगा बच्चो 180 degree का होगा यह आ गया विच्चो हमारा cyclic quadrilator की पहचान तो यह तीन चीजे बताई बेटा मैंने आपको इसको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ लो क्या कह रहे हैं कि एक तो एंगल इना सेमी सरकल हमेशा 90 के होते हैं always 90 degree नोट्स बनाते चलो बहुत सारी बाते हैं एक आर्क ने सेंटर पर जो एंगल बनाया वो मेशा डबल होगा रिमेनिंग पार्ट आप दा सरकल के हैं उसके बाद चाए वो माइनर हो सेमी हो या वो मेजर हो वो बात आपकी लागू होती रहेगी उसके बाद एंगल इना सेम सेग्मेंट एक ही सेग्मेंट में जितने भी एंगल बना लो सारे के सारे बराबर की होते हैं सारे सारे बराबर होते हैं और साइक्लिक कौटरी लिटरल की पहचान होती है चारो पॉइंट सरकल पर होंगे और opposite angle का sum 180 होगा मतलब उल्टा भी है अगर चारों point circle पर है तो opposite angle का sum 180 है या अगर opposite angle का sum 180 है तो सारे के सारे points कहां पर होंगे circle पर होंगे got it है चलें आगे तो इन सारी चीजों को base बना कर आपने याद रख लेना है चलें आगे आओ देखो ये question हो चुका है मैंने बताई दिया आपको पूरा का पूरा अब इसकी बात करते है ये हमारा धूरा रह गया था हमने ये 30 दो निकाल लिया था ये अगर 30 है तो बेटा ये कितना हो जाएगा 150 नहीं हो जाएगा angle N जो होगा angle M जो होगा क्योंकि ये होगा cyclic quadrilator क्यों होगा cyclic quadrilator और N हमारा 30 था तो angle M कितना हो जाएगा angle M हो जाएगा 1500 डिगरी कितने का हो जाएगा बच्चो 1500 डिगरी बात समझ में आ गई है आया ना चलें आगे बहुत ही खुबसूरत question आगे question आपके लिए बड़े entertaining असान से question किताकि होसला बढ़ना चीए बच्चोगा आपको ये वाल angle निकालना है बड़े प्याव से निकल जाएगा बटा ये 69 का है ठेक है जी figure होगी आपके पास ये 31 डिगरी का है तो पहले ABC triangle पर बात करेंगे तो एन triangle ABC है जंक से समझना हर एक variety question लाया हूँ angle A है angle 69 है और angle 31 है 180 के बराबर आगया angle some property of triangle लग गई angle A कितने का आगया जल्दी बता दो ये आगया हमारा 100 डिगरी का 100 वाजा कर माइनस हो गया तो angle A आगया 80 डिगरी का अब मुझे बात बताओ अगर ये 80 डिगरी है तो ये भी 80 डिगरी का होगा जल्दी से बता दो comment section में क्यों जल्दी बता दो 5 तक गिनूँगा 1, 2, 3, 4, 5 तो answer is angle in same segment देखो इस segment में आप कितने भी angle बना लो कितने भी angle बना लो कितने भी angle बना लो सबका major same होगा तो ऐसी applications याद रखनी है आपको ठीक है न तो यहाँ पर आगया angle in same segment angle B, A, C बराबर होगा B, D, C के angle angle in same segment angle in same segment तो therefore angle B, D, C जो निकालना था वो भी कितने डिगरी का आगया प्यारे बच्चों 80 डिगरी का आगया कितने डिगरी का आगया 80 डिगरी का ठीक है ठीक है बड़िया कोशन चले NCRT के हैं इस कोशन में देखो मैं यहाँ पर और ली करा रहा हूं सादा काम और ली कराऊंगा आप घर पे करोगे होंवर्क करोगे देखो क्या करना है यह फिगर दी हुई है फिगर पढ़ने की विजवत नहीं पढ़ती जहां पर एंगल बेर कोशन आ जाता है एंगल निकालना है वहां दो जोगार हो जाता है फिर भी कोशन पढ़ना चाहिए कुछ गंभीर इंफोर्मेशन दे देते हैं ए भी सी डी चार पॉइंट से एसी और बी डी इंटर्शक करते हैं इपर बी इसी एकसो तीस है एकसो भी तो इस कोशन में कुछ भी गंभीरता नहीं है आपको निकालना है यह वाला इंगा बड़े प्यास से निकल जाएगा ध्यां से देखो बहुत ही प्यास से ये वाला 1.30 ये कितना आ गयाँ ऐगीर है ये 50 ये कितने का आ गया बिटा 110 एंगल के अगले roku है यह यह और गाउद आगी बात गॉट इट अगी बात किया हम इस कोशन को और तरीके से कर सकते हैं येस और नो और अगर है तो वो तरीका लिख दो किसार हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं लिख पाओ तो लिख पाओ तो दिल जीत लोगे तुम मेरा अगर लिख पाई किसार इस कोशन को करने के और भी तरीके उस तो यह आगे बिटा 50 और यह आगे हमारा 110 यह आगे रहा लिनियर पेर से और यह Angle Sum Properties है 110 यह 110 है तो यह कितना हो गया एक सुदार गॉट इट है चले आगे चलो देखो क्या कह रहा है कर लोगे न होमवर्क होमवर्क चलिए अगला कोशन भाई ये कोशन न मैं क्या कहता हूँ हर बारी कहता हूँ इस कोशन के लिए अरे हमारा लोगों भी सरकल है मैं हर बारी एक कोशन की बात करता हूँ वो ये है कि दो वक्त की रोटी छोड़नी है ये कोशन नहीं छोड़ना इसना important दो वक्त की रोटी छोड़ देना यह मत छोड़ना क्या रहे एक cyclic है cyclic if a non parallel side of us trapezium are equal prove that they are cyclic non parallel sides जो है वो equal है यह इसके बराबर है और यह प्रूफ करना है कि यह क्या है cyclic है cyclic मतलब opposite angle का sum क्या proof कर दो 180 तू proof करना है या तो या तो angle b plus angle d का sum 180 proof कर दो या angle a plus angle c का sum 180 proof कर दो और यह proof करने के लिए आपको लगेगी छोटी सी construction क्या लगेगी छोटी सी construction आपको क्या करना है c e बनाना है आपको draw करना है c e such that इस प्रकार से कि जो c e है वो parallel आ जाए d a d के जो c e है वो a d के क्या जाए parallel बढ़ा धमाकेदार कोशन है बच्चो दंक से देखना पड़ेगा आज ओ जी proof देखो अब जो हमारा d c है वो parallel है a e के है की नहीं है d c जो है वो a e के parallel है और जो a d है वो c e के parallel अभी लिखा और जो a d है वो c e के parallel है तो therefore a e c d is a parallelogram देखो एक पैलो एक quadrilateral की पहचान होती है कि अगर यह वाली side parallel है और यह वाली side भी parallel है तो वो parallelogram हो गया ठीक है ना each pair of opposite side each pair of opposite sides आर parallel है तो वो क्या बन जाएगा बेटा पैललो ग्राम ठीक है ना अब अगर यह पैललो ग्राम है तो जो angle 1 है वो angle 2 के बराबर आगे अपोजिट अंगल्स ओफ पैललो ग्राम्स एक पैलो ग्राम की अपोजिट अंगल्स बराबर होते हैं ठीक है जीए ओके और और जो a d है वो बराबर आजाएगा c e के और जो a d है वो already बराबर है b c के तो therefore c e भी b c के बराबर आजाएगा समझे लोग अभी आपने इसको पैलो ग्राम प्रूफ किया तो यह वाली साइड इसके बराबर आ चुकी है और यह वाली साइड already b c के बराबर थी यह कोशन ने बताया था तो अब c e b c के बराबर आ गया आ गया की नहीं आ गया तो which implies जो angle 3 है वो angle 4 के बराबर आ जाएगा angle opposite to equal size are equal है ना angle opposite to equal size are equal ठीक है ना angle opposite to equal size धमेशा क्या होते है बच्चों equal होते है ओके and and angle 2 plus angle 3 का sum तो कितना होगा बेटा 180 linear pair अब गवार से देख लेना angle 2 की जगा I can write angle number 1 plus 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 और angle 3 की जगा I can write angle number 4 from first and second from first and second तो angle 1 plus angle 4 की value आ गई 180 angle 1 क्या है angle D है और angle ये क्या है angle D भी आ गया easy close to क्या आ गया बेटा 180 hence proved यही proof करना था या लिक दो आगे 10 a b c d is cyclic क्योंकि इसके opposite angle का sum क्या चुका है 180 बहतरीनों का बहतरीन कोशन बहतरीनों का बहतरीन यकीन मानना चोड़ना नहीं है इसको चोड़ने का नहीं ठीक है जी ओके जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं याद आगे हैं बरको यह भी बड़ा important कोशन हैं लेकिने बहुत असांगोशन बहुत important बहुत असांग कह रहे हैं prove that a cyclic parallelogram is a rectangle एक साइकलिक पैललोग्राम है मालवी पैललोग्राम है छेकर गिवन क्या है कि A, B, C, D Is a पैललोग्राम टू प्रूफ प्रूफ करना है कि वो रेक्टैंगल है टू प्रूफ A, B, C, D is a रेक्टैंगल अच्छा मेरे को बाद बताओ एक बाह बताओ, एक पैलेलोग्राम और एक रेक्टैंगल में फरक क्या होता है मात्र एक चीज़ का फरक है, सिरफ एक चीज़ पैलेलोग्राम के सारे अंगल, बैसे दो दो चीज़ है, अंगल बेस तो दो दो चीज़ों का फरक है, पैलेलोग्राम के diagonal बराबर नहीं होते और सारे angle 90 नहीं होते rectangle के diagonal भी बराबर होते है और सारे angle 90 भी होते अगर मैंने इसके सारे angle 90 कर दिये तो ये parallelogram rectangle बन जाएगा बना देते हैं ध्यान समझेंगे बस angle B जो है वो angle D के बराबर है क्योंकि opposite angles of parallelogram बराबर होते हैं और angle B प्लस angle D 180 भी है क्योंकि ये cyclic है तो ये कहा है ना दोनों की properties तो angle B तो angle B है angle D भी क्या रख देते हैं angle B रख देते हैं 180 आ गया तो twice of angle B is equals to 180 आ गया angle B की value कितनी आ गई 90 angle D की value भी 90 आ गई इसी प्रकार angle A और angle C की value भी 90 आ जाएगी तो therefore A, B, C, D क्या बन जाएगा is rectangle क्या बन जाएगा rectangle बन जाएगा बास अन्या आ गई तो एक पैलो ग्राम जिसके सारे एंगल 90 के है तो वो क्या बन जाएगा बेटा rectangle clear है, done है तो ये था बेटा आज हमारा दमदार धमाकेदार शूले वाला ये सारी थियोरम वन डे में पड़ी एडवाइज सुन लो मेरी एडवाइज ये है कि आपने हर एक थियोरम को धंग से लिखना है उसको recall करते रहना है उससे related question जो तुम्हारे भाई ने आज करा है उसको करते रहना है फिर extra ये आने वाले पूरे देखो ये आज खतम नहीं हुआ you have to prepare it for coming three to four days आपको इसको तीन से लिखे चार दिन तक प्रिपेर करते रहना करते रहना करते रहना करते रहना करते रहना करते रहना ये चाप्टर अच्छे नंबर देगा आई गरेंटीड थोड़ी सी क्रियोसिटी थोड़ी सी एनर्जी से पढ़ना है जिस एनर्ज आया इस चैप्टर को पढ़ा कर एक पूरा वन शॉट के अंदर इस चीज को खदम करकर इसके बहुत एक्स्ट्रा कोशन में लेकर आऊंगा बहुत जल्द यकीन मानों अच्छा कॉमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या हम अब सरकल्स की और सर्फेस एजर वॉल्यम की मेंटी म कंसेट के अंदर लाऊंगा उसके अंदर मैं सारी की सारी थियोरिम स्टेंवन कोंसेट में बताओंगा और इस थियोरिम का बता दूँगा पूरा का पूरा पूरा अगला मेरा दर इही होने वाला है तो मिलू आपसे अगली क्लास में एक नए वन शॉट की तरह तब तक के लिए बाबाई टेक केर, have a nice day